कौन है ये लोग कहां से आते हैं ये आज की रेक्शन वीडियो है एक हिंदू भाई ने डॉक्तर जाकी नायक्स आपको बोला था कि अगर आप मेरे सवाल का जवाब दे दो तो मैं अभी इसलाम धर्म को कबूल कर लूँगा तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि उनका क्या सवाल था और वाकी डॉक्तर जाकी नायक्स आपको एड्रेस कर पाये थे या नहीं कर पाये थे अगला सवाल माइक नमबर तीन से वहाँ पर कोई अगर गयर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं माइक नमबर तीन से मेरा नाम नित्यानन यादाब है जिस बीबी को एक दो तीन चार बच्चे हो और उसकी एक दो तीन गलती पर पती के ओर से तलाक दे दी जाए फिर उसकी साधी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आवरत हो जाती है ऐसी इस्तिति आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने विभिन जल्सों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुसल्मान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पंच सो रुप्या का एक बकरा धाकर भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ति पूजा गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आप से गुजारिस करूँगा बार बार दर्खस करूँगा कि आप मुझे सबकुष्ट कर दिजिए मैं इसी वक्त हर्म कबूल करूँगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा हिदायत देना और ल्ला के हाथ में मैं आपको जवाब दू हगा एंसा भाइसा सवाल है कि इस्लम मदभ में अगर कोई औरत गलती करती एक दो तीन चार बच्चे है एक दो तिन गलती करती है मुसल्मान उसे तलाग दे देता है फिर वो औरत जाके बाजारी औरत बन जाती है हिंदू धरब में तलाग है यह नहीं तो इसलाम धरब में तलाग क्यों है बेसिक आपका सवाल है का इसलाम मजब में तलाग क्यों है बराबर हिंदू मजब में नहीं ये आपका बिसी सवार पर बाबर बैसव का इसलाम मजब में तलाख क्यों है बराबर क्यों तलाक किव तलाख यह आपकी इसलाख से तलाख नहीं होना चाहिए अक्सर मजाहिब में तलाक नहीं है डिवोस नहीं है Christianity में भी आप पढ़ेंगे Christianity में Gospel of Matthew Chapter No. 5 उसमें पढ़ेंगे Verse No. 31 और 32 It has been told of the old time that thou shall not give a bill of divorce But I say unto you पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है लेकिन मैं कहता हूँ Unless आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते है फिर यह आप डिवोस दे सकते है तो यह Bible में डिवोस की एक शर्त है उसके इलावा डिवोस नहीं दे सकते है और हिंदू मजब में बिलकुल सही फरमाते हिंदू मजब में डिवोस ही नहीं है क्यूंकि निकाह एक मिसाख है जो कुरान मजद में लिखा है निकाह is a मिसाख contract between मिया भीवी और और मर्द अब शादी करते हैं निकाह एक मिसाख है sacred covenant एक contract है हम मिया भीवी होंगे अभी कितनी बार आप जब बिजनेस करते हैं पार्टनर के साथ अक्सर बिजनेस अच्छा चल जाता है कई बार पार्टनर आपको पसंद नहीं आता है होता है कि ने तो आप क्या करते प्यार से उसके साथ पाठ हो जाते इसलिए जब ये contract आप मिया भीवी का करते है contract करते है टाइप आप contract रहते हैं अश्याला हम जिन्दगी बरते हैं एक दूसरे के साथ अच्छा रहेंगें लेकिन जब शादी होने के बाद चंड साल बाद हो सकता है दो साल बाद चार साल बाद हो सकता है दस साल बाद आपको पता लगता है कि हम लोग एक दूसरे के compatible नहीं है ज्रूरी नही है कि बीवी गलत होना चाहिए या शोहर गलत होना चाहिए बहुत थे बाद दोंग में बराबर जच्छता नहीं है हैं आप आईये मगरभी मुल्कında के जो कस्टम जै रिवात अलगे हिंदूस्थान के अलगे बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना इस्टन कल्चर हल लग है हम सब्यता में मानते हैं हम modest है वो western country में बिक्नी में घुमते आपकी बीवी बिक्नी में घुमेंगी तो आप तो लात मारेंगे उसको ना western country में चलता है आप समझे के ने भाई सब भाई सब जी समाझता है लेकिन मेरा जवाब पुरा नहीं हुआ मेरा जवाब पुरा नहीं हुआ तो अगर आपकी बीवी बिक्नी में घुमेंगे तो आप तो बोलेंगे वह जाओ अपने अपने घर पे जाओ वेस्टन कंट्री में चलता है उनकी बीवी बिक्नी में घुमती उनको कोई फरक नहीं और हो सकत आए के दोनों अच्छे ने तो ऐसे मोके पे कुरान मजीद में अल्ला सुभानाओं ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाख होना चाहिए जब तलाख होता है तो तलाख के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करें पां क्या प्रवाण में अईसे हैंने बीवी नमक जदा दाली खाने में आपने वला तलाख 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 प्रॉब्लम सॉल्व करो, समझता हो जाता है, फिर भी ने प्रॉब्लम सॉल्व होता है, तो फिर आप तलाग दे सकते हैं, तलाग देने का तरीक है, तलाग तलाग ने, तलाग दो, फिर तीन महिने रुखो, और ट्राइल पिरिड है, इद्धत का मुखा, इस दर्मियान तीन मेने में आपने तो बड़े जोड़ से बोले मैं बीवी के बिना रहे सकता हूं दो हफते में आपको डाला डेका बाव मालूम पड़ता है अब रुजू करो कोई प्रॉप्लम नहीं तो यह ट्राइल पीरिड भी अल्ला ताला ने दिखाया है अभी मैं आपसे सवाल पूछना जाता हूं भाई साब अगर अपकी एक बहने आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते बहने आप मैंस आप सुनने गे ने मुझे। हाव सूल रहे है। आप अपनी बेहन के लिए अच्छा शोर तलाश करते एकदम त्हकी करने के बात त्हकी के बात आपको पता लगता है एक साल बाद आपकी बेहन आपके पास आती है मैंस आप वो शोहर जो अपने मेले तलाश के बिल्कुल गलत आदमी क्या हो गया वो रोज मुझे मारता है क्या बात है वो शराब पी के रोज मुझे मारता है रोज मुझे जल्म करता है हर रोज बिना वजे मुझे मारता है मैं उसके खिद्मत करती हूँ मैं उस سے प्यार करती हूँ फिर भि यह रोज मुझे आके शराब पीके मारते है आफ जाके उससे बात करेंगे बैज क्यों चराब प्राइता है मैं क्यों मारते है ने मुझे मज़ा आता है आफ के समझाने के बाद फिर भी बिए नहीं मानता है हर रोज मारता है आप अपनी बेहन को पसंद करेंगे कि उसके साथ ही जीए या पसंद करेंगे वो तलाक लेके दूसरे के साथ शादी करें मैं आपसे पुछना चाथा हूँ हिंदू की बात ने करता हूँ मैं आपकी बात कर रहा हूं भाई साब, हिंदू मुस्लिम को छोड़ो जिल्मेरा ही बात कर रहा हूँ भाई साब मैं आपसे पूछना चाता हूँ अगर आपकी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश किया, एक सार बात पता चलता है कि वो आदमे अच्छा नहीं है शराबी है, जुवारी है रोज आपकी बहन को मारता है उसके साथ गरत हरकत करता है अपने दोस्तों को लाशता है आपकी बहन के साथ सोने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या करेंगे आप पसंद करेंगे आपकी बहन सिन इसको जेल ते स्याधि करो आप क्या पसंद्रोह करेंगी हिंदु मुलå को कि छोड़ो मुस्लिम को प्रेंगी तो मैं अगर इसे आपका ब्हण हघर के आपको मैं उनको सबक सिखाता हूँ कि देखो बहान तुमको जो पती मिला है तुम उसी का सेवा करो यह जो है जब हो जाती है अपकी बात करो मैं आपकी बात कर रहा हूं धर्म पर बात में आऊंगा मैं आप मैं आप से पूछ रहा हूँ कि द्धर्म से ने पूछ रहा हूँ मैं आप से पूछ रहा हूँ कि आपने पहन से कहा कि भै अपने शोवर की आप खिद्मत करो खिद्मत करने के बाद भी रोज मारता है उसकी क्या गलती बिचारे आपकी भेंगी आप बोलेंगे बरदाश करो आपको कल कोई मानने लगेंगा रोज आप जलम करने लगेंगा अगा बरदाश करेंगें आपकी बीवी आपको रोज मारेंगी आके बेलन से बेलन से रोज मारेंगी वो अच्छी माशिल आट्स की है रोज आपको मारेंगी आप उसको तनकाले के देंगे रोज आपको मैं आपसे पूछता हूँ आपकी बीवी रोज आ कि आप पाकिस्तान रिपोर्टार में बाई साब पाकिस्तान को छोड़ो मैं आपसे सब भाई साब मुस्लिम कमिटी के आउरतों से बाई साब सुनो मेरी बात ना पाकिस्तान को छोड़ो हिंदुस्तान को छोड़ो मैं आपस किले के आंदर बाएसबHS अब दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा टेलेविशन पे मैं वोड़ आपकी बीवी अगर एक दो मट्टी करती है आप क्या उसको किले से बांद देंगे वो एक जापड़ आपको मारेंगी आप गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लोग का जो आवरत है रोज मंदिर जाती है और प्रार्थना करती है अरे इसवार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए बाई साब आपकी बीवी बहुत अच्छी है अन्हम्दुलिल्ला मैं आपकी बीवी की बातने कर रहा हूँ मैं कह रहा हूँ अगर हाइपोधिके ल लेकिन आम में नहीं अर्म ना सब्सक्राइब होता है लेकर हम मुसल्मानों के समाज में जाते हैं और देखते हैं कि रोज तलाक दिये जाते हैं मुसलमान पर बाद में आऊंगा ना मैं पहले आप से पूछ रहा हूँ अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हरकत करने लगी या आपका बेहनों भी आपके बेहन को रोज मारता है तो आप क्या करेंगे एक पसंट होगा दो पसंट बोलते मैं एक पसंट मोलता हूँ अब क्या करे ना मैं चोड़ूंगा नहीं उसको क्या करेंगे मैं कीले में बंध करके रखूँंगा अरे आप नहीं बंध कर सकते ना वो आप से ताकत का रहे बाय साहिए पदला की ब्यूर्ब करके लिए खाली हाईड़िये घंट हैसine मैं खाली हाइसी भी वहोती थी सो क्या आपकी भेन को अगर कोई रोज मारता है आपका भेनोवी रोज परिशान करता है लाल पीला करता है शराब पीता है जुवारी है तो आप क्या बोलेंगे भेन को मैं तो कड़ा पीता या नहीं होगा यह बात में ने क्या बोलेंगे आप अपने भेन को भेन को भेन को बोलेंग यह नहीं ऐसे धर्म को मानते हैं कि जो शोहर अगर पती के द्वारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते नहीं दो हम तो हम तो बता रहा हूं आप जो बोल रहे इसी लिए जितनी नाइंसाफी आरोतों पर हो रही हिंदुस्तान में उसकी वज़े ये है कि हिंदू आरोतों पर जब नाइंसाफी होती है वो चुप चाप जहन करते हैं क्यों उसको आवाद उडाना चाहिए मुसल्मान आरोते आवाद उडा दिये तो लिखने में आता है जो आप बोलते हैं तलाक कितने लोग का तलाक यहां पूछेंगे मज़पे लाखों लोगे कितने लोग का तलाक होते हैं एक फिसद भी नहीं मिलेंगा आपको बाइसाब यहां पकर सरवे लेंगे कितने लोग का तलाक हो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा अभी तो हिंदू राष्ट है जो कोट में शुभल में जाते हैं अगर तलाक की फिश्द देखी जाएंगी तो मैक्सिमम मैक्सिमम enforced दो या तीन फिस्थ होगा लेकिन ये दो या तीन फिस्थ पर जो जुम होता है हो सकता है पांच फिस्थ पर ञुता है हिंदू के यंदर कितना जुलिम हो रहा है वो सेंगरे क्योंकि लोग बोलते कि है वो जाएंगी जन्नत में क्या सई है इसा धर धरम हो सकता है लो जुलुमकरे आने तुमारा शोहर तुमारा इश्वर वो शराबी भी है जोवारी भी है तुमको मारता भी है तुम्हारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है फिर भी इश्वर कैसा इश्वर इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है भाई साब इश्वर एक है उपर वाला इश्वर है शोहर कभी इस वर होता नहीं हाँ शोहर की इज़त करना चाहिए लेकिन इज़त करने की हद होती है अगर हद से बाहर हो जाता है तो इसलाम में इजाज़त है कि वो अलग हो सकते है शोहर भी अलग हो सकते है आउरत भी अलग हो सकते है तरीके है तलाख है खुला है निकाह फस्क है तो इ ये भी कहा गए शोर को कि बीवियों किसे अच्छा बरताओ करो अल्ला के रसूल फर्माते है कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है खुसूसां अपनी बीवियों के साथ तो कुरान में लिखा है और अधिस में भी लिखा है कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए और बीवियों से कहा गया है कि आप अपने शोर की देखबाल करना चाहिए कुरान में लिखा है सुरे बकरा में सुरा नमबर दो आयत नमबर 187 में कि आपकी बीविया शोहर का लिबास है और शोहर बीवियों की लिबास है लिबास मतब एक दिसे को साहरा देते, एक दिसे को पोर्टेक करते, एक दिसे को फियूटिफाई करते है ये एसलम हे, it's a contract, उसका मतलब ने कि आपने शादी करदिये तो जल्म भी करो इसलिए सबसे ज्यादा अगर आउरतों पे जल्म हो रहा है वो हिंदुस्तान में हो रहा है गाउं गाउं में जल्म हो रहा है लेकिन आवाद में उटकी कि आप जैसे भाई अगर होईगे आउरत कैसे नजात पाएंगी आप जैसे भाई है जो बोलेंगे कि कदम में पड़ो मर जाओ जन्नत में जाएंगे तो कौन बहन दुआ करेंगी कैसा भाई उसके पास हो कौन बहन दुआ करेंगी बोलेंगे मेरे पे जुल्म हो रहा मेरी जन्नम बन रही है और मेरा भाई बोलता है जन्नत जाएंगी कैसा ये कैसा इनसाफ है इसे लोग दुआ करेंगे इसे बाई से मुझे निजात दो ये बाई से छुटकारा दो और इसलाम में जल्म करना हराम है जल्म बरदाश करना हराम है आप अगर जल्म का साथ देंगे तो आप भी दोशी है वो जन्नत में तो जाएंगी तुम जाएंगे नर्क में समझे बाई साब बाई साब इसलाम में भाई का धर्म है कि अपनी भेन की रक्षा करे अगर भेन पे जल्म हो रहा भाई बोलेगा जाओ जाओ तो बेन तो हो सकता है स्वर्ग में जाए बिचारी बरताश करिए तुम नर्क में जाएंगे तुम को कुण बचाएंगा क्या बाई साब आप नर्क में जाना चाहते है स्वर्ग में बाई साब इसलाम मानता हूँ आप का बात आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्क में स्वर्ग में ही तो जाना चाहेंगा तो आप अपने बेन को नर्क बना रहे जिन्दगी को और आप जाना चाहते हैं स्वर्ग में हाँ आप अगर और अवरत होती थी तो अगर खुदा आपको और अवरत बनाता था और आप पे ज जर्म होना चाहिए जो सारे इनसान को यक्सा मानता है। कुरान शरीफ में लिखा गया है सुरह उजुरात में सुरह नमर उन्चास आयत नमर 13 में ए इनसानों हमने तुमें एक जोड़े से बनाया मर्द और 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 आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इनसान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते हैं तक्वा कुरान में एक इनसान दूसरे इनसान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बुनियाद पे, ना पैसे के बुनियाद पे, ना रंग के बुनियाद पे, ना देश के बुनियाद पे, लेकिन तक्वे के बुनियाद पे, तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Party, आप अच्छे इंसान बन सकते, जबी आप अच्छे इंसान होंगे, Righteous इंसान, आप मों में मरो क्यूंकि आपका मध्र कहता बराबर देखे जा रहे हैं आपको कैसे पता है आप तो बोलते चुप चाप रहो तो अवाज भी ने उठा करें तो मालूम कैसा पढ़ेंगा कमस कम मुसल्मान औरते आवाद उठा रहें ना चुकत देखा गया है देखा गया क्या देखा गया है मैं यह पुछना चाहता हूं आपसे कि अगर जुम हो रहा है आपने बोले कि उसे चुप-चाप सहन करना चाहिए अगर ऐसा करें तो अक हिंदू तो अच्छा है मारो भी कुछ भी करो एश करो रोज मारो तो भी में साथ रहेंगी कैसा यह मजब है हिंदूस्तान में भी गलत है शोहर बीवी को थोड़ी मार सकता है रोज शराप पी के जुआ खेलके मारेंगा तो पुलीस को पता चेलेंगे पुलीस भी अंदर क मुश्किल पड़ता है क्योंकि देखा गया कि जितने बीवी को तलाग दिया गया उसकी दुबारा साधी अगर नहीं करा सका तो वह बैचिया बन जाती है बाजार में जाके जिसम बैचती है अगर आपके यह रहे तो आप दूसरी शादी करा हो ना इसलाम में दूसरी ने पहली बीवी जब की शी वाज विडोड उनके शोर मर चुके थे अब समझे ना और जितनी भी बीवियां जो मुश्य की एक को छोड़के अकसर इधर विडोड थे या डिवोसी थे अब समझ रहे ना तो इसलाम में अच्छी बात है अगर आप डिवोसी से शादी करते ह में बुरा थोड़ी है हमारे हिंदुस्तान में एक कलंद है डिवोसी से शादी करना इसलाम में ने सहबा के दोर में सहबियां ऑच्छी थे सहाबा भी अच्छे थे गौरों से याज़ों बेम अच्छे थे लिकिन आपस में उनका मेल ने हो था तो जोड़ी तो अपश्य से put a square in a round hole square peg in a round hole if you try to put अगर square को round में डालेंगे fit ने होएगा, अगर fit ने हो रहा है तो आप part करो अच्छे तरीके से प्यार से मुभबत के साथ उनको खाली PG court के अंदर जाके एक दूसरे को पर कीछर मत चालो, प्यार से अलग हो जाओ, आप दूसरी शादी करो, यह दूसरी शादी करेंगा, यह सबसे बहतरी ने सारे इंसानों के रहे, और दोनों जन्नत में भी जा सकते ना, जरूरी क्या, क्या वो शक्त इतना खुलम उठा है हद तो आपको पता है, लेकिन मानना मुश्किल आपके रहाओ भाई सबना जी और एक सवाल छिपावा है, जो थोड़ा उनका खुला सा कर देते, तो मैं सोच विचार के देख लेता क्या सवाल है, आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते हैं मानते हैं, लेकिन कबूल करना मुश्किल है कौन हैं ये लोग, कहां से आते हैं ये मतलब बंदा ये बोलता है कि बीशिक मेरी बीबी यज़े क्रेक्टर लेस है या मेरे साथ लड़ती है या कुछ भी ऐसा गलत काम करती है तो मैं उसको खूटे से बांद के अंदर कमरे में बंद करके रख दूँगा लेकिन वो बंदा उसको तलाग नहीं देगा आप वोही चीज होगी ना कि लड़ो, मरो, जो मरजी करो घर में बैठके लड़ते बिढ़ते रो लेकिन तलाग नहीं लो क्यों क्योंकि सुसाइटी बोलेगी अरे इनका तो तलाग हो गया जब आप इतना कहते हैं बिल्लियों की तरह लड़ रहे हो उससे तो अच्छा है कि अलगी हो जाओं अगर आप लोगों की नहीं आपस में बन रही है नहीं होता है कई वाया हर किसी की लाइसमें होता है कि जरूरी नहीं है आपकी जिससे शादी होती है आप उसके 100% compatible हो अगर compatibility नहीं बनती तो लड़ाई है शुडू हो जाती है जरूरिन नहीं होता इसमें कि एक शक्स का खराब होना ही जरूरि है दोनों शक्स अच्छे हैं लेकिन नहीं बन रही है फिर भी नहीं बन रही उसके पीछे कोई reason भी नहीं हो सकता और उसका कोई solution भी नहीं निखाल सकता तो इसलिए better है अगर आप लोगों की नहीं बन रही तो अलग हो जाओं लेकिन ये चीज तो होती है कि लोग क्या करते है कि अगर किसी की husband wife की नहीं भी बन रही अगर लड़की जाके अपने घरवालों को पताती है कि मेरी इसे नहीं बन रही है क्या reason है बस नहीं बन रही है I कुछ भी मुझे अब्यूस करता है तब भी फैमिली उसको बोलती है कोई बात नहीं अब तो यह तेरे हस्बंड है तुम्हें पूरी लाइफ इसके साथ भी तानी है सुसाइटी क्या बोलेंगी अरे ऐसे रिष्टेदारों को छोड़ो ऐसे सुसाइटी को छोड़ो जो आपक लोगों की नहीं बनती और या फिर इतने ही जगड़े कलेश हो रहा है तो इसे अच्छा है कि आप दोनों अपनी अलग अलग लाइफ जी ओ आजकल सब कोई सेल्फ डिपेंड़ हैं और अपना आन कर सकते हैं खा सकते हैं तो अपना लड़ बिढ के रहने से तो अच्छा है अगर लगता है कि इसको हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं गुड इनफ ट्राइट रिजॉल्व अपना बीईविर चेंज करो या वाइफ अपना करे या हजबन करे मतब अपने आपको थोड़ा सा चेंज भी करना पड़े तो कर लो और अगर लगता है कि नहीं प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बड़ी है कि हम लोग नहीं कोई भी सोलुशन निकाल सकते हैं या फिर वी या नॉट यूना मिचूर इनफ तो हैब अपने फैमिली मेंबर्स को इंवॉल्व कर लो अगर आपको लगता है कि वह आपको अच्छी मशूरा दे सकते हैं तो उनको बीच में करो वो लोग बैठेंगे मुद्धे पर डिसक्रेशन होगा उसके बाद में अगर कुछ सोलुशन निकलता है गुड नहीं निकलता तो अलग हो जाओ फिर आता है फाइनल जो सेकंड वाला तरीका है फॉर्मल वे तो फॉर्मल में आप लोग जो तलाक लेते हो चाहें वह व है तब तो वह तलाक नहीं लेंगे अगर अंडरस्टेंडिंग अची है नहीं लेंगे तलाक की नोबत तब ही आती है जब आपस में अच्छी किसी की नहीं बनती है तो वह चाहें तीन तलाक से अलग हो इंसान चाहें कोर्ट में जाके केस फाइल करें और फिर हो वह दोनों मतरब तलागि ना प। यह कहना कि मुसुलमानों जब गढ़ रहे हैं मारते रहते हैं कि भी वह फाइल को हुआ ठीब wus जाएं में हुमारेना हुथ उसके भाहते है बहनोई अगर मारे, कुटे, जो मरजी करे, इवन जाके साहब ने ये बोल दिया था कि अगर उसका हस्बेंट, आपका बहनोई ये बोल देता आपकी बहन को कि मेरे फ्रेंड्स के साथ में आपको गलत होना है, कि अगर नहीं बनती, तो अराम से तलाक ले लेना चाहिए इनसान को, बिना किसी टेंशन की, पती बहगवान कोई नहीं होता, जब तक पती अच्छा है आपकी साथ में, आपकी रिस्पेक्ट करता है, आपको समझता है, वो आपके लिए इस दुनिया में सबसे बढ़के हैं, अगर वो आपके साथ बत्तमीजी करता है, आपकी इंसल्ट करता है, आपको अब्यूज करता है, सबके साथ में अच्छा बिहेव करो लेकिन ये नहीं कि पती मार रहा है उसके साथ भी अच्छे अखलाक रखने है ना अलग हो जाना चाहिए तो इसलिए ये जो पुरानी सोच है न लोगों कि पिटते रो लेकिन उसी घर में पड़े रो कभी नहीं करना चाहिए कभी मत करना इमिडेटली केस फाइल करो और तलाक लेके अलग हो जाना चाहिए मिस पिटने से मार खाने से तो अच्छा है कि दो टाइम की रोटी तो कोई भी कमा की खा सकता है कहीं पर भी जोग पर लो नेकिन किसी से मार खाखा कि उसी घर में क्यों बैठना तो फ्लीज ये मत सोचा करो कि पती इश्वर है या पती मेरा भगवान है अगर वो मारता है तो कोई भगवान कभी किसी को नहीं मारता तो ठीक है जी आज की जूडिय को में ही खतम करते हैं बाब बाई